अरुन जेटली पर गंभीर आरोपाम आद्मी पार्टी ने लगाये हैं, प्रेस कॉन्फरेंस इस वक्त भी जा रही है, आई आप पुसी धिलिये चलते हैं जज श्री विनोष कुमार जी एडिस्टिक जज ने दो जज़ों की न्यूपती करी और कहा कि एक स्पोर्ट वर्किंग कमिटी होती है डीडीटिय की, उसके चुनाग को देखिए, चुनाग को कराईए और उस पे रिपोर्ट दीजिए, स्पोर्ट वर्किंग कमिटी जो 111 क् उन दोर जिजों की रिपोर्ट में आपको बताता हूं, उन्हें ने ये कहा कि इस DDCA में स्कूल और कॉलिजों के बच्चे खेल ही नहीं सकते हैं, केवाल अमीरों के बच्चे खेल सकते हैं. There is no scope for the students of school and colleges to participate in a league module of the DDCA. ये कहता है, having regard to the fact that it has to fulfill hopes and aspirations of millions of people living in NCT of Delhi, it has to act responsibly. It cannot act arbitrarily, whimsically and depreciously or with bias. साथ ही साथ, इस report में conclude करा और कहा, that there are massive continuing illegality in affiliation of the club, and thus concluded that they are not eligible to vote. यानि कि जो आपका चुनाव होता है, वो सब भ्रष्ट है, भ्रष्टाचार में है, electoral mal practices होती है, आप जिस प्रकार से अपने खाते बनाते हैं, वो भ्रष्टाचार है, जिस प्रकार से आप बिलों की payment करते हैं, पैसा गुमाते हैं, proxy billing कराते हैं, proxy litigation कराते हैं, उसमें भ्रष्टाचार है, आप जो फाइल उठाईए, BDCA की, उसमें ब्रष्टाचार सामने आया, और आज, ये तक से हम सब आजके सामने सारवज़े भी कर रहे हैं, और दो बाते कह रहे हैं कि मोदी जी, सबसे पहले अपने ब्रष्ट मंत्री को उटाईए, आप लोगों ने कहा था कि collective responsibility होती है, मन्मोन सिंग को कहा था, collective responsibility होती है, तू जी गोटाला हुआ, कोल गोटाला हुआ, मन्मोन सिंग का स्पीफा मांगा, या तो collective responsibility के साथ सबूत दे रहे हैं, आज, मामादी पार्टी है, सबूत जारी कर रहे हैं सारे, जिससे साबित होता है कि, अरुण जेटी जी के अदेक्षटा में ब्रस्टा चार हुआ, उनकी सहमती से ब्रस्टा चार हुआ, आज, अदिमांड करते हैं मोडी जी से, कि अपने भरस्ट मंत्री को हटाएं, और दूसरी चीज, या जो तमाम ब्रस्टा चार हुआ है, तो ये बहुत बड़ा conflict of interest का मुद्धा होता है यदि जेटली जी की ओपर ही जांच बैटनी है यदि जेटली जी की अधेक्ष्टा में जो डीडी सी है पंदरा साल में जो भरस्टा चार्च चला उस पे जांच बैटनी है तो जेटली जी की एजन्सियां कैसे उसकी जांच कर सकती है ये जन्ता को बताया जाए हम एक बात फिर दोड़ाते है कि जिस प्रकार से जो आज मैंने सारे साइक्स आपके सामने रखे और आपको यह भी इमेल के मार्जम से भी बेदिये जाएंगे इन फाइल्स पर इन सारे दस्ता लेजों पर जब अर्विन केजरिवाज जी कमिशन ओफ इंक्वाइरी बिठाने जा रहे थे उस फाइल को देखने के लिए स्टी बी आई उनके आफिस में रेट डालती है जेटली जी के बरस्टा चार को बजाने के लिए उनके दस्तर पर रेट डाली जाती है और साथ ही साथ दिल्ली सरकार का एक अफसर जिसकी अज़च्टा में दिल्ली सरकार ने एक रिपोर्ट दी बीटी सिय के बरस्टा चार पर रिपोर्ट दी उसने निवेंबर में रिपोर्ट दी मोधी जी की सरकार जेटली जी का पुलीस मंतराले उसके खिलाफ बिसेंबर के महीने में F.I.R. दर्श कर देता है देखें कि इस प्रकार से ब्यूरोक्राइट की विक्टिमाइजेशन हो रही है तो आज हम जेटली जिससे सारजली कोर्फर कहते है कि वे अमनाब सीफा में और इसकी निश्पक्त जान चो तमाम ब्रश्टा चाहती एक तोड़ा लखा हो गया तुकि एक अन्प्रिपेर्ड टीकेरी रेट नहीं है कि बात में दो बुतल लेके भागे लिया ये इस दश्टे के माधियन से बाकाईदा लेके चीन के माधियन से और हम आशा करते हैं हम उम्मीद करते हैं कि अगर वो यह समस्क्त है UPA के शाचन काल में ऐसी बहुत सारी प्रेंस कोंफर्स मिग्या ने कवर की है कि अगर अगर आप सोचते हैं कि आप दर्ब्रसपर अरुटे एंध्राइड करते हैं जिए मोंटने को लिए जूसरी मुंटी करने के लोग है आप में जो बी एरेंस्य सोड़नी हो आपका अधले साड सेओना थो पता चला हैं इसके लिए आपको अग्नी शुब पामना है जहां जाना आपको जाहिए लेकिन इसलिए लंगी हुई कि आपको तर्थीज बार पता होना बहुत आवश्य है एक चीज और एहन जो रहे गई हो मैं जोड़ देता हूँ कि Ministry of Youth and Sports भारत सरकार का मंचाले दिल्ली सरकार की Chief Secretary को चिट्खी लिखता है और कहता है कि वहीं सदक में जो चर्चाय हुई उससे ये सामने आया कि D.D.C.A. के अतर संपब्परेट कोफिश की इल्लीगल कंस्रक्शन होती है और को बेज दिया जाता है ये मंसर ये मंजराले कह रहा है, केंद्र मंजराले और साप में कहता है साथ में कहता है कि Entertainment Tax की चोड़ी भी हो रही है Entertainment Tax दिल्ली सरकार को नहीं दिया जारा DDC द्वारा DDC ए Entertainment Tax की चोड़ी कर रहा है और इसलिए केदर मंतरा ने दिल्ली सरकार को ये कह रहा है कि आप इसमें जाज बठाइए और अप्रोपरेक्ट कदम उठाइए अपनी केंडर सरकार के जवाब दे हैं अपनी पार्टी के असंड समर्थक शीराम जेट मलानी की सवाल उनाते रहे हैं उनके जवाब दे हैं अपनी पार्टी के पजबता सेरानी के पोते देश को विशुप अपने गौरब दिल्वाने वाले करते हैं कि वह उनके बहुत सारे पसंदीजा पोर्टल है मीडिया में उन पसंदीजा पोर्टल के लिए हम वहाँ भी आने के लिए करिया तो वहां बैठना है हमारी और के हम मैंते कोई भी रिख्ती ये का सो उनके बात की से लेका अब देश के सामने वो इसको बताएं प्रेस कॉंटेंस पूरी बात आजाने जी जिए फिर आपके एक एक सवाल का जवाब दिया जाए है कोई जानी रहा है निपक बाजिपादी आप राज़ाजी ने बहुत भी कॉंप्रेंसिस प्रेस कॉंटेंस देख सारे इस तर्थ ये उठाए हैं आपके सामने रखें कुछ छोडी की चीज़ें जो एहम आपके ठावने पर रखना चाहता हूं वह ये कि 24 क्रोड रुपे से फिरोड शाथ कोटना सेटियम का जो रिपैर और अनुवेशन वर्ग शुरू हुआ था जो आखिर में 114 क्रोड रुपे के पेमेंट लेने के बाद ख़जम हुआ आप 12 क्रोड रुपे का काम सिर्व होता है एक तो 14 क्रोड रुपे में खंच होता है the day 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 प्राइवेट कंपनियों को दिये गए जो प्राइवेट कंपनियां थी लेकिने प्राइवेट कंपनियां कौन सब्सक्राइब यह प्राइवेट कंपनियों को भी ड़कbei करने काया थ repeated अन्हें अंड़्य लीकिन खिश्वें अंच्ट्व्राइव्त인이ड सब्सक्राइऑ यह फ्यारी कंपनियां यह फीर attends बेरस्क्राइब एंड एमाउं इस्टेंट रूपे यह जिस कंप्रीयों को दिया गया यह जाउंट्रीक होकर दीजिए के ऑपेस बेरर्स की वापीस जेज में पहुंच गया और मैं यहीं करने डाल दूं अलाकि इसमें नाम नहीं रिखा हुआ है लेकिन ओपेस रेर्स में सब्सक्राइब उस्टेंट रूपे अरुन गेंगी है नमबर एक नमबर दो इसमें आप से कुछ देर पहले राजिंद्र कुमार CBI के दफ़र पॉच गाए लेकिन इस बीच CBI की रेड पर के जिवाले आरोप लगाए है क्योंकी दफ़र की फाइले भी CBI ले गई है और इसमें ग्यारा बविंटर सर अर्पना स्थ देको न lunar चार्ट स्थाड़ कम आस तुमार काप से लेड़ गाए हैं और है कि अड्रीक नोलीग विद रोग इस दिर्ट नट नटिए वाइल नटेंग लूझात झाल झाल